हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं आशीष सुतार फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel my technical gyan में। तो जैसा कि आप जानते हो कि हमारे ब्लॉगर की एक सीरीज चल रही है जिसमें हम अभी तक यहां पर ये पूरा हेडर सेक्शन, यहां पर आप देख सकते हो कि अबाउट मी सेक्शन और यहाँ पर नीचे सर्विस सेक्शन और उसी के साथ अपन पोर्टफोलियो सेक्शन और साथ में ये हायर मी लिंक जो भी अपन ये पूरा अभी तक पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। अपना आप लास्ट क्लास है जिसमें अपन सीखेंगे कि यहाँ पर आप ये से हेलो टू मी यानी कि अपना जो कॉन्टैक्ट पेज दिख रहा है आपको, इसको आप कैसे सेट कर सकते हो। साथ ही साथ मैं आपको फेव आइकन भी चेंज करना भी सिखाऊंगा और, और इसमें एक एडवांस चीज़ और बताऊंगा कि फेव आइकन जो है वो अभी नए ब्लॉगर में चेंज नहीं हो रहा है, तो उसका भी एक थोड़ा सा एक अल्टरनेटिव है जो इस जुलाई जुलाई में वर्क करेगा, तो वो देख लेना आप। तो इस तरह से अपन इसको आज यूज़ करेंगे। और अगर आपने पिछले वाले कोई भी पार्ट नहीं देखे हो तो उनको आप ज़रूर विजिट करें और आप पर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो उनको आप देखें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको से हेलो कुछ भी आप कॉपी कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ से, ठीक है, ये ये एड्रेस ही कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आप जाओ, क्लिक करो कहीं पे भी, कंट्रोल एफ करो, कंट्रोल वी करो, लिंक पेस्ट हुआ, देन इंटर मारो, इंटर मारो। ये अपने पास ये लिंक सॉरी ये एड्रेस आ चुका है। अब इस एड्रेस को चेंज करते हैं तो यहाँ पर मैं इसको, ठीक है, यहाँ पर आप इसको चेंज कर दीजिए, जैसे कि मैं ये रख देता हूँ उदयपुर कॉमा आर ए जे, ठीक है, उदयपुर कॉमा राज कर दिया मैंने राजस्थान के लिए। देन यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, देखो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर ये आपको दो ईमेल दिखा है, एक कॉन्टैक्ट और एक another at the rate Gmail dot com, ठीक है। तो आपको कोई ईमेल उड़ा नहीं हो तो आप भी उड़ा सकते हो वहाँ से आसानी से। तो यहाँ से चलो मैं यहाँ से एक काम करता हूँ, ये इतना सा, ठीक है, आप इतना पार्ट उड़ा दो तो आपकी वो ईमेल डिलीट हो जाएगी। तो मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको सपोर्ट की जगह मेरा नेम लिख लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर Ashish at the rate mail dot com ये मैंने कर दिया। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल डाउन करो, यहाँ पर टेलीफोन है तो टेलीफोन ही रहने दो, नंबर चेंज करना हो तो कर दो, जैसे कि मैं इसको यहाँ पर पकड़ता हूँ और कोई भी रैंडम नंबर टाइप कर देता हूँ, ठीक है, और ये मैं सेम ही रहने देता हूँ, आप चेंज करना ताकि आपको फ़र्क दिखे, ठीक है। और जो जैसे कि मान लो ये वाला नंबर नहीं चाहिए तो आप यहाँ से लेकर यहाँ तक डिलीट कर देना। उसके बाद यहाँ पर अपन ये स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये फिर से मोबाइल नंबर आ गया, जैसे कि आप देख सकते हैं ये टेलीफोन नंबर और मोबाइल नंबर, ठीक है, तो दो अलग अलग ये। और अगर आपको नहीं चाहिए सेक्शन तो आप पूरा डिलीट कर सकते हो, पर मैं डिलीट नहीं करूँगा, आपको समझाने के लिए समझा देता हूँ। यहाँ पर आप इसको जैसे कि एक नंबर में कुछ भी चेंज सॉरी जहाँ से ये एक रैंडम नंबर मैंने टाइप कर दिया, ठीक है, इतना सा हो गया। और ये अपना कॉन्टैक्ट पेज यहाँ पर पूरा कंप्लीट हो चुका है। देन यहाँ पर करेंगे सेव, सेव पर क्लिक करेंगे, प्रोसेसिंग होगा, ठीक है, ये प्रोसेसिंग हो चुका है। देन अपन जाएंगे यहाँ पर पेज को रिफ्रेश करेंगे, ये चारों के चारों फील्ड अपनी अपडेट हो जाएगी। वो मैं आपको बताता हूँ कैसे। देखो यहाँ पर एड्रेस ये आ गया, यहाँ पर एक रैंडम नंबर टाइप किया था और यहाँ पर ये रैंडम नंबर अपन ने सारा ये चेंज हो गया। यहाँ पर सेंड मैसेज बटन की जगह आप कोई भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि फॉर इंक्वायरी जो भी आप रखना चाहो, ठीक है, ये रख सकते हो। यहाँ पर आपका कोई आ, जैसे कि कोई आया यहाँ पर मेन अपना नेम डालेगा, अपना ईमेल डालेगा और यहाँ मैसेज करेगा और सेंड मैसेज करेगा तो वो आपके जो मेल पर आएगा। जैसे कि ये, ये जो आपने अकाउंट बनाया है जिस मेल से, जैसे कि मैंने आशीष सुतार वो जो मेरी ईमेल आईडी है उससे बनाया, तो उस मेल पर ये आपको मैसेज रिसीव होगा, तो आप वहाँ से उसको रेडी रीड कर सकते हैं, ठीक है। ये हो चुका है। देन अपन सीखेंगे यहाँ पर ये फेव आइकन अपडेट करना। ये फेव आइकन जो आपको दिख रहा है यहाँ पर ब्लॉगर दिख रहा है, तो अपना अपन अपना कैसे अपडेट कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ से क्लोज करता हूँ। यहाँ पर आप जाओ blogger template, यहाँ पर जाओ, देखो यहाँ पर लेआउट में क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर पहले क्या था कि 2000 ये जो जुलाई से पहले वाला जो ब्लॉगर था उसमें यहाँ पर एक जैसे लेआउट पर क्लिक करते थे यहाँ पर फेव आइकन का ऑप्शन आता था, ठीक है, तो वो अब यहाँ पर नहीं आता। उसके लिए मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ कैसे करोगे आप वो बता देता हूँ। आप डायरेक्ट ही जाओ यहाँ पे नीचे, अभी अभी जुलाई में वर्क कर जाएगा, अगस्त चौबीस तक ये आपका ये रहेगा। यहाँ पर एक आ भी रहा था नोटिस, वो आप पढ़ लेना, रेवर्ट टू लेगेसी ब्लॉगर, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर कंफर्म करो तो आप अपने जो पुराना ब्लॉगर है ना उसमें आप रीडायरेक्ट हो जाओगे, तो वहाँ से आप एक उसको चेंज कर सकते हो। जैसे कि देखो अब यहाँ पर लेआउट पर क्लिक किया, देन यहाँ पर मैं एडिट पर क्लिक करूँगा तो अब मेरे को फेव आइकन एडिट करने का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखो select a favicon, please use a square image less than hundred K B, ठीक है। तो जैसे देखते हैं मेरे पास कोई अगर हंड्रेड इमेज एम बी की हो तो मैं ट्राई करता हूँ। यहाँ से ये एक इमेज है मेरे पास, ठीक है, हो चुकी है। देन मैं इसको सेव करता हूँ, सेव करता हूँ और यहाँ पर आप देखते हो तो यहाँ पर ये अपना फेव आइकन अपडेट हो चुका है। देन मैं यहाँ पर जाता हूँ और इसको रिफ़्रेश करके देखता हूँ, अगर चेंज हुआ है तो अपन इसको देख लेते हैं, क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग होता है, ये बाद में चेंज हो जाता है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये चेंज हो चुका है, मैंने अपने यूट्यूब चैनल का ही लोगो लगा दिया। और वो आपको फेव आइकन कहाँ से बनाना है, जैसे कि आप लोगो बनाते हो कैनवा से बना सकते हो, 500 बाय 500, 300 बाय 300, बिल्कुल ही स्क्वायर होनी चाहिए। तो लेंथ और विड्थ बिल्कुल सेम रखना, तो वहाँ से आप बना सकते हो। और ट्रिक मैंने बता दी कि नए, नए ब्लॉगर लेआउट में जो ये, ये नहीं आ रहा है तो वो आप कैसे कर सकते हो पुराने, ठीक है। अब ट्राई न्यू ब्लॉगर पे वापस क्लिक करूँगा, अपन को नया वाला ब्लॉगर यूज़ करेंगे, ठीक है। उसमें एक और कुछ एडवांस चीज़ भी मैं आपको थोड़ी सी सिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये अपना चेंज ही आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये देखो यहाँ पर add remove edit gadgets to your blog, ठीक है। Click to drag to rearrange gadgets, ठीक है। आप गैजेट्स रीअरेंज वगैरह कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप साइड बार है, यहाँ पर आप ऐड गैजेट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो गैजेट होते हैं, जैसे कि इनका एडसेंस हो गया, टोटल 26 है इनके पास। तो ब्लॉगर सर्च है, H T M L profile, वो बहुत सारे होते हैं अलग अलग लेवल से। वो मैं आपको आगे कभी सिखाऊंगा कि किस का कैसे यूज़ कर सकते हैं। ट्रांसलेटर हो गया, अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो वो मैं आपको आगे पूरा डीपली समझाऊंगा इसके बारे में। अगर आप सीखना चाहते हो तो मुझे comment ज़रूर करना। अब मेरे पास एक क्वेश्चन आया था, उसका भी मैं थोड़ा सा एक सॉल्यूशन दे देता हूँ। मेरे पास क्वेश्चन आया था कि सर जैसे कि हमारे पास जैसे कि आपको मैक्सिमम पोस्ट करनी है, आपको जैसे कि जो वेबसाइट टाइप ब्लॉगर बनाना है तो आप इससे नहीं बना सकते, क्योंकि ये वन पेज एक पोर्टफोलियो साइट बनाई है अपन ने, ना कि एक कंप्लीट ब्लॉग बनाया है अपन ने। केवल एक सिंपल अपनी पोर्टफोलियो साइट बनाई है ताकि वर्क के लिए। मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ, जैसे कि सब मेरा डॉट कॉम पर जाओ आप, हल्का सा आइडिया दूंगा, आप थोड़ा सा समझ लेना उसको तो आपको कंप्लीट समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको सब मेरा डॉट कॉम पर जाना है, यहाँ पर blogger template पर जाओ, ठीक है, इस पर क्लिक करो और ये जैसे कि रिस्पॉन्स, ये जब अपन ने जो यूज़ करी वो वन पेज है, ठीक है। यहाँ पर आप रिस्पॉन्सिव करो, अगर आप मैगजीन टाइप बना रहे हो तो उस टाइप की यूज़ करो। थ्री डी हो गया, एड्स रेडी हो गया, एड्स के बारे में वो आप समझ सकते हो, उसको आप देख लेना। मैं एक रिस्पॉन्सिव पर क्लिक करता हूँ। रिस्पॉन्सिव मीन्स जो मोबाइल पे भी अच्छी तरह वर्क करे और कंप्यूटर भी अच्छी तरह करे, तो उसका जो कोई भी अगर उसका एस्पेक्ट रेशो ना बिगड़े, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको एक बार क्रॉस करता हूँ, यहाँ पर ये आ रही है देखो Sora cart shopping responsive blogger template. तो इस तरह की जो आपके थीम मिलती है उसको आप है ना बहुत सारे, जैसे इसमें बहुत सारे पेज है, जैसे कि ये होम, इसमें एक अलग पेज होगा, ब्लॉग अलग पेज होगा, पोस्ट अलग पेज होगा, ठीक है। तो इस तरह की जो होती है वो सारा अलग-अलग फील्ड होता है। और अपन ने जो बनाई थी वो एक सिंपल वन पेज वेबसाइट थी, तो इसलिए वो मैंने आपको बोला। तो आज की वीडियो को यही ख़त्म करते हैं और ये अपने जो इस कोर्स की लास्ट वीडियो थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।